नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे नए ब्लॉग वीडियो में। अभी इस समय ठंडी काफ़ी हो रही है, आप देख रहे होंगे हमारे पीछे जो है ये सरसों का खेत है, जो है इस पे फूल आ चुका है और पीछे कोहरा भी काफ़ी घना है और विजिबिलिटी भी आप देख रहे होंगे ज़ीरो है, दिखाई नहीं दे रहा है, काफ़ी दूर दूर तक काफ़ी नहीं दिखाई दे रहा है और ठंडी भी कुछ ज़्यादा है यहाँ पे। दिन के करीब लगभग साढ़े बारह बजने को हैं और अभी भी धूप का काफ़ी, धूप का कहीं नामो निशान नहीं है। और ये जो आप हमारे सामने देख रहे हैं, देखिएगा ये है सरसों के खेत, मस्टर्ड मस्टर्ड जो ऑयल निकलता है, मस्टर्ड ऑयल इन्हीं पौधों से निकलता है। इसमें देखिए पौध लगी हुई है और इस पे ओस की जो है बूंदें भी जमी हुई हैं। ओस की जो बूंदें हैं ये काफ़ी सारी हैं ये। और इसमें एक आपका जो है ये धीरे धीरे फसल भी आ रही है इसमें, धीरे धीरे ये इसमें फलियां लग रही हैं, फूल, फूल से फली। और आप ये जहाँ तक देखेंगे इसको, इधर से काफ़ी अच्छा पौधा है, वैसे स्वस्थ पौधे हैं ये। इधर से देखेंगे आप जो है यहाँ पे सरसों के खेत हैं, ये सरसों के फूल हैं। ये जैसे जैसे अभी तो ये थोड़ा बहुत है, लेकिन धीरे धीरे जैसे बसंत ऋतु आएगी उस समय फूल धीरे धीरे काफ़ी खेतों में ऐसे हो जाएंगे। जो ये पूरा क्षेत्र आप देख रहे हैं, ये आप इधर से सारा दूर तक जो भी देख रहे हैं, ये इधर आप देखेंगे दिखने में भी काफ़ी अच्छा नज़ारा है। दूसरी ओर धुंध भी है और हल्की हल्की विजिबिलिटी है। और ये पौधे हैं, ये गांव का मौसम है जो काफ़ी सुहाना है, स्वस्थ शरीर के लिए जो है अच्छी जो है वायु की गुणवत्ता भी होनी चाहिए, जो कि यहाँ गांव में जो है अच्छी खासी मिलती है यहाँ पे, जिससे स्वस्थ भी रहता है और दिमाग भी तरोताज़ा हो जाता है। और ये आप देख रहे हैं दूर दूर तक आपको हरियाली हरियाली नज़र आएगी। और यहाँ पर ये सारे लोग अपना सिंचाई कर रहा है, कोई पौधों को कर रहा है। ये दूर दूर तक आप ये जो है सामने देख रहे हैं फसल वैसे काफ़ी लेट भी होती है, कुछ एरिया में कुछ समय पहले ही खेती की बुआई हो जाती है, फसल की बुआई हो जाती है और कुछ समय लेट ही है। सामने देख रहे हैं ये आलू का पौधा है, आलू के पौधे हैं, ये अभी इनकी सिंचाई हुई है। धीरे धीरे करके जैसे जैसे ये समय के साथ साथ पौधे बढ़ेंगे और ये आपका फ़सल तैयार हो जाएगी। और सामने ये शायद कर रखा है यहाँ पे। इस ये है धनिया की पौध लगा रखी है मतलब खेती कर रखी है जो है। आप दूर दूर तक जहाँ तक देखेंगे, ऐसा ही आपको दिखाई देगा। यहाँ पे गांव में लोग क्या करते हैं कि कुछ मिश्रित खेती कर देते हैं। जैसे कि मिश्रित खेती का मतलब है, आप ये देखना चाहेंगे, हम आपको बैठ के दिखा रहे हैं। ये सरसों के खेत हैं और ये जो आप लाल कलर के और ये हल्के पिंक कलर के, डार्क पिंक कलर के जो ये पौधे देख रहे हैं ये सामने आप, ये है मटर का पौधा। अभी इसमें फूल लगे हुए हैं तो ये धीरे धीरे इसमें फूल के बाद में मटर जो है लगना स्टार्ट हो जाएगी। अभी इसमें फूल है, ये लगभग जो है एक दो महीने में जो है तैयार हो जाएगी सारी जो है। और चलते हैं हम आपको इसे दिखाते हुए चलते हैं। और लोगों ने यहाँ पे पशुओं से अपने फ़सलों की रक्षा करने के लिए यहाँ पर लोगों ने ये थोड़ा सा छप्पर भी डाल रखा है, जिससे रात में यहाँ रखवाली करते हैं। और जब यहाँ रहने लगते हैं लोग तो धीरे धीरे उपले भी, कुछ लोगों ने उपले भी देखिए, गाय या जो बफेलो होती है, भैंस, उसके गोबर से उपले तैयार होते हैं जो सर्दियों में अलाव जलाने के काम आते हैं। यहाँ पे लोग रात में रुकते भी हैं और लोगों ने यहाँ पर्यावरण का जो है काफ़ी ध्यान रखा जाता है गांव में। ये सामने पौधे भी लगा रखे हैं, आम के पेड़ हैं ये। दूर दूर तक आप जहाँ देखेंगे सारा ऐसे ही आपको नज़र आएगा इसमें। और ये यहाँ भी आलू की खेती हो रखी है, आलू के खेत हैं ये सारे जो हैं। अभी ये हो गए दो ढाई महीने हो गए हैं, दो तीन महीने और हैं, उसके बाद ये अपना पक के तैयार हो जाएगी। गेहूं भी है, गेहूं की सिंचाई भी है। धीरे धीरे जो है इसमें सब तरफ से लोगों ने बैरिकेटिंग कर रखी है। ये आप देख रहे हैं इसमें दो तार लगे हुए हैं, एक शायद फेस का है, एक न्यूट्रल का है। दरअसल ये जो वायर है ये है झटका मशीन। इस समय झटका मशीन जो है काफ़ी प्रचलित हो चुकी है जानवरों से फसलों की सुरक्षा करने हेतु। दरअसल क्या है इसमें जो है शायद डीसी करंट डीसी करंट supply होता है। डीसी करंट सप्लाई होने में क्या होता है, फेस और न्यूट्रल होता है। अगर इसमें कोई जानवर टच होता है, फेस होता है, न्यूट्रल तो ज़मीन से मिल जाता है। वैसे कोई जानवर टच होता है तो हल्का सा उसको झटका लगता है, जिससे वो इस जगह को यहाँ से छोड़ देता है।
काफ़ी अच्छा वैसे यहाँ का नज़ारा जो है काफ़ी अच्छा है। देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है यहाँ से। गांव की यही तो खूबसूरती है। दूर दूर तक जहाँ तक देखेंगे आप, दूर दूर तक आपको चारों तरफ हरियाली ही हरियाली नज़र आएगी। और ये ओस की बूंदें जो हैं नज़र आएंगी आपको। ये सिंचाई के नाली बना रखा है लोगों ने, इससे माध्यम से जो है खेतों की सिंचाई हो जाती है। इधर ये है सरसों, सरसों के जो है पौध हैं ये सारी। कुछ दिन बाद ये तैयार होके, जैसे ये अभी तो छोटा है, छोटे हैं ये सारे। आप दूर तक देखेंगे, देखिएगा ये काफ़ी अच्छा व्यू है वैसे यहाँ पे। ऊपर आसमान, नीचे हरियाली। और ये आपको जब ये छोटा पौधा है और इधर आप देखेंगे, इधर जो है ये बड़े पौधे हैं सारे, जितने भी हैं ये बड़े पौधे हैं। यहाँ पे लोग अपना, और ये सामने जो है आम का पेड़ है ये। और यहाँ पे खेती, छोटे छोटे फसल, अनेक अनेक प्रकार के फसलें जो हैं यहाँ पे उत्पादन करते हैं लोग जो हैं धीरे धीरे। और यहाँ रहने का जो है सिंचाई के लिए यहाँ पे ये कुआं भी बना रखा है, ये कुआं भी है ये। धीरे धीरे हम आपको आगे दिखाते चलते हैं जैसे जैसे। ये है गेहूं की फसल और इसकी सिंचाई हो चुकी है अभी। काफ़ी अच्छा व्यू जो है मिलना चाहिए आप लोगों को। आए हुए हैं दिखाने के लिए। ये सिंचाई के लिए जो है इधर नाली है। इधर देखिएगा काफ़ी अच्छा जो है, देखिए गेहूं का खेत है जो हम आपको दिखाना चाहेंगे। देखिए ये काफ़ी अच्छा जो है नज़ारा है यहाँ से, ऐसे दूर दूर तक आपको हरियाली नज़र आएगी। और इसमें देखिएगा ओस की बूंदें जो है काफ़ी अच्छी हैं। ये गेहूं की फसल है, अभी ये तैयार हो रही है, काफ़ी अच्छी फसल है वैसे। इधर ये चलते हैं हम आपको आगे लेके। आगे ये देखना पड़ेगा कि आगे जाने के रास्ते हैं कि नहीं हैं, क्योंकि फसलों, जानवरों से फसलों की सुरक्षा के लिए किसानों ने सब तरह से बैरिकेडिंग कर रखी है। बैरिकेडिंग काफ़ी वो है, लेकिन जाने का रास्ता नहीं मिले तो हम जो है आपको यहाँ तक तो दिखाई देंगे ज़रूर, क्योंकि आगे का क्या है इसके बारे में तो हमें भी नहीं पता है कैसे क्या है आगे का। या तो हमें जो है उधर जाना पड़ेगा, तभी हो पाएगा सारा कुछ।
देखो ये आ चुके हैं हम इधर, और ये देखिएगा इधर ये फसल की सिंचाई हो रखी है काफ़ी दूर दूर तक। नज़ारा देखिए, काफ़ी अच्छा नज़ारा है ये। यहाँ से ये पानी की सिंचाई के लिए ये बड़ी नहर है, बड़ी नहर से एक छोटी सहायक नहर। इससे पहले जो वीडियो बना था मैंने उसमें सहायक नहर के बारे में आप लोगों को बताया था। तो ये सहायक नहर है, देखिए इसमें पानी का बहाव भी काफ़ी अच्छा है और पानी भी काफ़ी अच्छा पानी आता है इसमें, मतलब साफ़ सुथरा पानी है, ऐसा नहीं है कोई दूषित पानी हो ज़्यादा, जिससे किसान को सिंचाई के लिए। ये बगल में नहर है और इधर बगल में आपका खेत है, इधर से सिंचाई करने के लिए खेत है ये, इधर से लोग खेतों की सिंचाई कर लेते हैं। और ये जो है समय समय पे जब जब फसलों को सिंचाई की आवश्यकता होती है तब तब इधर से नहरें आती हैं, जिससे सिंचाई लोगों की सिंचाई हो जाती है। और काफ़ी सुदूर उधर देख रहे होंगे, आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी, तो वो क्या है, ट्यूबवेल चल रहे हैं जिससे लोग खेतों की सिंचाई भी करते हैं साथ साथ में। और ये नहर काफ़ी लंबी है और ये वीडियो भी ज़्यादा काफ़ी बड़ा हो रहा है, दस मिनट से ज़्यादा ऊपर होने को है, इसलिए मैं इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप कर रहा हूँ। और आगे दूसरी नेक्स्ट वीडियो में आगे देखने के लिए आपको मेरी दूसरी वीडियो अपलोड करेंगे, उसमें आपको और जानकारी मिलेगी इस नहर से आगे की। देखने के लिए धन्यवाद। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। अगर इसमें कोई अच्छा और इम्प्रूवमेंट करना हो तो वो भी बताइएगा, जिससे वीडियो आगे और अच्छी बनाई जा सके, जिससे लोगों को अच्छी से अच्छी जानकारी पहुंचाई जा सके। धन्यवाद।